नमस्कार में हुनिवेदिता शुक्ला पाकिस्तान और दक्षन अफरिका के बीच शुक्रवार को केप टाउन में खेला गया T20 मैच बेहब ही रोमान चक रहा जिसमें दक्षन अफरिका ने पहले बल्ले बाजी करते हुए रीज हेंड्रिक्स और कप्तान फाफ डू प्लेसिस की अर्दुशत की अपारियों के दम पर 20 ओवर में 6 विकेट पर 192 रन बनाए हेंड्रिक्स ने जहां 41 गेंदे खेल कर 84 रनों की शांदार पारी खेली वहीं कप्तान डू प्लेसिस ने 45 गेंदों पर पूरे 78 रन बनाए विकेट कीपर गिहाना क्लोटे ने 12 गेंदों पर 13 और डेविड मिलर ने 12 गेंदों पर 10 रन बनाए और 10 रन के साथ डेविड मिलर ने मैन ओफ दे मैच की ट्रोफी अपने नाम कर ली जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुना डेविड मिलर मात्र 10 रन बना कर मैन ओफ दे मैच बन गए कैसे हम आपको बताते हैं दरसल 193 रनों के लक्षे का पीछा करते हुए मैदान में उत्री पार्ख टीम ने पहले ही ओवर में फखर जमान का विकेट खो दिया जो की हेंड्रिक्स का शिकार बने जिनके बाद बाबर आजम और हुसेन तलत ने पारी को सम्हालने की कोशिश तो की लेकिन क्रिस मौरेस और तबरेज शमसी ने मिलकर 93 के स्कोर तक दोनों बल्लेबाजों को पवेलियन लोटा दिया जिसमें बाबर आजम को मिलर ने डारेक्ट ठो कर रन आउट किया उसके बाद तो मानो पाकिस्तान विकेट पर विकेट गवाता ही चला गया कप्तान शोय मलक एक तरफ से पारी को तो संभलते रहे लेकिन वो तब बोल्ड हो गए जब पाकिस्तान जीत के बेहत करीब था और जब पाकिस्तान को मात्र 16 रनों की जरूरत थी तब क्रिस मोरिस ने तीसरी गेन पर मलक को आउट कर टीम को जटका दे दिया और कैच लिया मिलर ने चौथी गेन पर शादाप खान ने चौका तो जड़ा लेकिन पूरे ओवर में मिला कर मात्र 9 रन ही आए और मात्र 6 रन के अंतर से पाकिस्तान मैच गवा बैठा पाक टीम 20 ओवर में 9 विकेट खोकर मात्र 186 रन ही बना पाई और मैच हार गए डेविड मिलर ने जहर जोय मले का कैच लिया वहीं बाबर आजम को डारेक्ट ठ्रो से रन आउट किया इन दोनों के अलावा आसिफ अली, इमाद वसीम और हसन अली के कैच भी डेविड मिलर ने ही लिये साथ ही मोहमद रिजवान को भी अपने डारेक्ट थ्रो से मिलर ने ही पवेलियन लोटाया जुसके बाद बिना बोलिंग और बारा गेंदों में दस रन बना कर मात्र अपनी फील्डिंग के बल पर डेविड मिलर ने मैन ओफ त़ माच की ट्रोफी अपने नाम कर ली मिलर से पहले फिल्डिंग के जरिये क्रिकेट जगत में अपनी पहचान बनाने वाले साउथ अफरिका के क्रिकेटर जॉन्टी रोड्स ने साल 1993 में मुंबई के ब्रेबॉन स्टेडियम में जब साउथ अफरिका और वेस इंडीस के बीच मैच खेला जा रहा था तब प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं होने के बाद भी टीम के रक्षक की भूमिका निभाई थी फिल्डिंग के दौरान अफरिका के डेरेल कलिनन को गंभीर चोटा गई थी ऐसे में डेरेल की जगे जोन्टी को फिल्डिंग का मौका दिया गया था फिर क्या जोन्टी ने अपने फैंस को वो नजारा दिखा दिया जिसकी किसी ने भी उमीद नहीं की थी जोन्टी ने एक के बाद एक वेस्ट इंडीस के पांच दिगज खिलाडियों के कैच लेकर उन्हें पवेलिन लोटा दिया था और उसका नतीजा ये हुआ कि इस मैच में हार का सामना कर रही साउथ आफरिका टीम पूरे 41 रन से ये मैच जीत कई ऐसे में टीम को अनप्रेडिक्टेबल जीत दिलाने वाले जॉन्टी रोड्स मैन आप दे मैच परे थे